स्वागत है आपका पावर ब्रेकफास्ट में। नमस्कार, मैं हूँ दीपांशु भंडारी और हफ्ते का दूसरा Trading दिन है और बेहद खराब ग्लोबल संकेत आपके लिए आते हुए दिख रहे हैं। फ्राइडे को हमने देखा Global Market थोड़े प्रेशर में थे, US मार्केट्स में गिरावट आई, कल और ज्यादा गिरावट आपने आती हुई देखी तो आ, करीब साढ़े छह सौ अंकों की गिरावट कल आपने डाउ में देखी है। अमेरिकी बाजारों में अक्रॉस आपने दो से ढाई परसेंट की गिरावट आती हुई देखी है। इसका इंपैक्ट यूरोप में भी हमने देखा था, यूरोप में भी बाजार काफी कमजोर थे, दो परसेंट तक की गिरावट आपने देखी और आज सुबह एशिया के बाजारों में भी इसका आप इंपैक्ट आते हुए देख रहे हैं। जापान के बाजार एक सवा एक परसेंट नीचे हैं। चीन और हांगकांग के बाजार भी अब खुलने की तैयारी में है, वहाँ से भी कमजोरी संकेत आपको आते हुए दिख रहे हैं। sgx nifty की अगर आप बात करें तो यहाँ पर भी 50 अंकों की आपको कमजोरी दिख रही है। हालाँकि निचले स्तरों से थोड़ी रिकवरी एसजीएक्स ने जरूर दिखाई है, बट 50 अंक कमजोर आपको एसजीएक्स भी इस समय trade करते हुए दिखेगा। बाकी एशिया के बाजारों से भी कमजोर संकेत आपको आते हुए दिख रहे हैं। तो ग्लोबली थोड़ा बाजार रिस्क ऑफ मोड में आते हुए दिखे हैं, थोड़ा ऊपरी स्तरों से मुनाफा वसूली आपने देखी है, थोड़ा रिस्क सेंटिमेंट कम हुआ है और थोड़ी चिंता बनी हुई है जहाँ तक आर्थिक मंदी का सवाल है। तो इन सभी फैक्टर्स की वजह से हम देख रहे हैं थोड़ा प्रेशर बना हुआ है। डॉलर इंडेक्स वापस 108 के ऊपर है, पाँच हफ्ते की ऊंचाई पर आते हुए दिख रहा है। कच्चे तेल में आपने एक्शन देखा है, नेचुरल गैस के दाम कल फिर से नए रिकॉर्ड ऊंचाई पर पहुँचे। तो काफी कुछ हो रहा है Global Markets में, जिसकी वजह से इक्विटीज पर आपको इस समय बड़ा प्रेशर बनते हुए दिख रहा है। आइए एक बार समझ लेते हैं इन सारे ग्लोबल संकेतों को एंड ऑफ कोर्स इसका हमारे बाजार के लिए क्या मायने रहने वाले हैं। कुशल गुप्ता है हमारे साथ तैयार। कुशल, गुड मॉर्निंग। बेहद खराब संकेत आ रहे हैं जहाँ तक Global Markets का सवाल है, हम देख रहे हैं आ, काफी बड़ी गिरावट हुई है, जरा बताइए कैसा एक्शन रहा है?
हम्म। बिल्कुल दीप, और काफ़ी बड़ी गिरावट रही है और अक्रॉस द बोर्ड रही है। ऐसा नहीं है कि खाली यूरोपियन मार्केट या यूएस के मार्केट्स गिरे हैं। और इसका क्लियर कट वजह अगर आप देखें तो कल के बाजारों में, भारतीय बाजारों में जिस तरह की बिकवाली आती हुई दिखी और एफ का भी आप देखिए कैश सेगमेंट में लगभग चार सौ साढ़े चार सौ अंकों की गिरावट, माफ़ कीजिए चार सौ साढ़े चार सौ अंकों की करोड़ की वहाँ पर बिकवाली भी आती हुई नजर आई थी। बट लार्जली जो संकेत आ रहे हैं अमेरिकी बाजारों से, आप देखिए यहाँ पर लगातार दूसरे दिन हमें भारी गिरावट देखने को मिली। इनफैक्ट डाउ जो है दिन के निचले स्तरों पर जाकर बंद होते हुए नजर आए। लगभग साढ़े छह सौ अंकों की गिरावट आपको डाउ जोन्स में आती हुई नजर आई। इनफैक्ट S and P five hundred भी आप देखिए यहाँ पर सभी सेक्टोरल इंडेक्स में बिकवाली हमें देखने को मिली है। NASDAQ जो पिछले दिन शुक्रवार को हम देख रहे थे लगभग दो परसेंट लुढ़का था, अब आप देखिए ऑलमोस्ट ढाई परसेंट तक की गिरावट NASDAQ में कल के सत्र में अगेन बनती हुई नजर आई। इनफैक्ट अल्फाबेट, गूगल या फिर आप नेटफ्लिक्स की बात करें तो वहाँ पर भारी दबाव हमें देखने को मिला। इनफैक्ट जून के बाद यूएस में एक दिन की सबसे बड़ी गिरावट कल के सत्र में ही दर्ज होती हुई नजर आई। दूसरी तरफ बॉन्ड यील्ड्स यहाँ पर भी अब बढ़ते बढ़, अगेन जो है बढ़त के संकेत देखने को मिल रहे हैं। लगभग तीन परसेंट के पार बॉन्ड यील्ड जाती हुई नजर आई। एक महीने के ऊंचाई पर अगेन बॉन्ड यील्ड पहुँचती हुई नजर आ रही है। और यहाँ पर जैक्सन होल के जो सिंपोजियम होने वाला है उसके पहले कहीं ना कहीं जो हॉकिश स्टांस ट्रेडर्स मानकर चल रहे हैं, आगे चलकर और अग्रेसिव रेट हाइक्स होने की उम्मीद लगाकर चल रहे हैं, उसका इम्पैक्ट आपको अमेरिकी बाजारों और साथ ही जो ग्लोबल बाजार है, यूरोप इंक्लूडेड, वहां पर देखने को मिल रहा है। यही नहीं, कच्चे तेल की तरफ भी आप नजर डालिए तो ब्रेंट बढ़कर अगेन 97 डॉलर के पास आता हुआ दिखा था। कल के सत्र में हम देख रहे थे लगभग 92 93 डॉलर्स के आसपास गया था कच्चा तेल, पर उसके बाद अगेन यहाँ पर एक शार्प बाउंस बैक आता हुआ नजर आया और ऑलमोस्ट 97 डॉलर्स पर यह कारोबार कर रहा है। ओपेक प्लस की जो बैठक होने वाली है उसके पहले ये प्रोडक्शन घटा सकते हैं, ऐसा ये मानना है ओपेक सऊदी अरब का। तो देखना होगा कि वहां से किस तरह का फैसला निकल कर आते हैं। बट अगेन जैसा कि आप बता रहे थे दीप कि जो नेचुरल गैस की कीमतें हैं कल यूरोप में आप देखिए 19 परसेंट का उछाल हमें यहाँ पर देखने को मिला है। तो क्लियर कट कंसर्न्स बन रहे हैं। रशिया से जो सप्लाई है वो अगेन थोड़ी सी वायलेट हो सकती है, क्योंकि आगे चलकर हो सकता है गैसप्रॉम जो है कुछ दिनों तक फिर से जो गैस सप्लाई है यूरोप को वो बंद करते हुए नजर आए। तो देखना होगा कि यहाँ पर ये जो जियोपॉलिटिकल फैक्टर्स है वो कब तक जो अमेरिकी बाजार है और जो ग्लोबल फैक्टर्स है उसको इम्पैक्ट करते हुए नजर आते हैं।
बिल्कुल, तो खराब संकेत तो आपके लिए आ ही रहे हैं जहां तक Global Markets का सवाल है, और स्पेशली कमोडिटी बाजार के एक्शन पर आपको रखनी पड़ेगी नजर। बहुत बहुत शुक्रिया कुशल हमारे साथ जुड़ने के लिए और Global Market का सेटअप समझाने के लिए। sgx nifty पचास अंक नीचे, बट निचले स्तर से थोड़ा रिकवर हुआ देखते हैं। ये 17,450 की रेंज के आसपास इस समय फिलहाल स्टेबल आपको दिख रहा है।